सब्सक्राइब कीजिए Shabd Samrat न्यूज़ चैनल को और बेल आइकन को भी दबाइए लेटेस्ट न्यूज़ सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, Shabd Samrat न्यूज में आपका स्वागत है। मुंबई से सटे कल्याण में एक दिल दहला देने वाली घटना घटी है, जहां एक बिजनेसमैन ने अपने सात साल के बेटे और अपनी पत्नी की गला घोंटकर हत्या कर दी। इस क्रूर पति का नाम दीपक गायकवाड़ है। कल्याण शहर में उनकी नानूज वर्ल्ड नाम से खिलौनों की दुकान है। प्रारंभिक जानकारी है कि दीपक ने खुद भी आत्महत्या का प्रयास किया है। पुलिस उसकी तलाश कर रही है। दीपक गायकवाड़ अपनी पत्नी अश्विनी और सात साल के बेटे आदिराज के साथ कल्याण पश्चिम के रामबाग लेन नंबर तीन पर ओम दीपावली बिल्डिंग में रहता था। आज दोपहर उसने अपने रिश्तेदार को फोन किया और अपनी पत्नी और बच्चे की हत्या कर दी। प्राथमिक जानकारी है कि वह भी आत्महत्या की कोशिश किया था। रिश्तेदार जब दीपक के घर पहुंचे तो हैरान रह गए। अश्विनी और सात साल के बेटे आदिराज का शव मिला, लेकिन दीपक फरार हो चुका था। इस घटना का इसकी सूचना महात्मा फुले पुलिस को दी गई। महात्मा फुले पुलिस स्टेशन से पुलिस मौके पर पहुंची। लड़के और उसकी मां के शव को कब्जे में लेकर अस्पताल भेज दिया गया। दीपक फरार हो गया था। दीपक गायकवाड़ कल्याण शहर में खिलौनों की एक महंगी दुकान नानूज वर्ल्ड के मालिक हैं। महात्मा फुले पुलिस ने इस मामले की जांच शुरू कर दी है। पुलिस दीपक की तलाश कर रही है। दीपक ने ऐसा क्यों किया, इसका खुलासा उसकी गिरफ्तारी के बाद ही होगा। इस घटना से सनसनी मच गई है।